Hello guys, welcome back to my channel make tasty everyday. आज मैं आप सभी के साथ उड़द की दाल की recipe share करने वाली हूँ। तो मैंने एक कटोरी दाल ली थी और उसे मैंने धो लिया है और अब मैंने उस दाल को कुकर में डाल लिया है। उसी कटोरी से नाप के हम चार कटोरी पानी ऐड कर देंगे। तो यहाँ मैंने चार कटोरी पानी ऐड कर दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे कुटी हुई लाल मिर्च और अब ऐड करेंगे नमक। तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर सकते हैं। फिर हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। फिर हम इसका ढक्कन लगा के इसे गैस पे चढ़ा देंगे। इसमें तीन विसल लगाएंगे, एक हाई फ्लेम पे, दो लो फ्लेम पे। तो हमारी सीटी आ चुकी है। अब हम इंग्रेडिएंट्स को चॉप कर लेंगे। तो मैंने लहसुन बारीक चॉप कर लिए, प्याज, मिर्च और टमाटर, इन चारों चीज़ों को मैंने अच्छे से चॉप कर लिया। अब चलते हैं इस दाल को फ्राई करने। तो उससे पहले हम अपनी दाल को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने ढक्कन खोल लिया है। तो ये रही हमारी दाल जो कि अच्छे से पक चुकी है। तो हम इसे थोड़ा सा घोट लेंगे ताकि दाल और पानी अच्छे से मिक्स हो जाए, वो अलग अलग ना रहे। तो चलते हैं इसे फ्राई करने। तो सबसे पहले पैन लिया, पैन में डाला ऑयल। ऑयल को हल्का सा हीट होने देंगे। तो ऑयल हमारे यहाँ गर्म हो चुका है। सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे जीरा। तो जीरे हमारे जैसे हल्के से क्रैक हो जाएंगे, फिर हम इसमें ऐड करेंगे बारीक चॉप किए हुए लहसुन। तो इन्हें हम भूनेंगे लगभग 10 से 15 सेकंड तक, ताकि इसका कलर हल्का सा चेंज हो जाए। तो हमारे लहसुन जैसे ही हल्के से ब्राउन हो जाएंगे तो हम इसमें ऐड करेंगे बारीक चॉप की हुई प्याज। तो हमने प्याज को भी ऐड कर लिया है। अब इसे भी भूनेंगे 15 से 20 सेकंड, ताकि हमारे प्याज का जो कलर है वो हल्का सा गोल्डन एंड ब्राउन हो जाए। अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक चॉप की हुई हरी मिर्च। इन्हें भी अच्छे से भून लेंगे ताकि ये हल्की सी सॉफ्ट हो जाए। तो इन्हें भूनने के बाद जैसे ही हमारी मिर्च हल्की सी सॉफ्ट हो जाती हैं तो हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर, जो हमने पहले चॉप करके रख लिए थे। तो टमाटर को गलाने के लिए आप चाहे तो नमक ऐड कर सकते हैं और या फिर इसे ढक के पकाएं। इसे गलने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है। तो यहाँ हमारे टमाटर गल चुके हैं। अब हम इन्हें अच्छे से मैश कर लेंगे ताकि ये दाल में दिखाई ना दे खड़े खड़े, तो वो थोड़े अजीब लगते हैं। तो हमने टमाटरों को अच्छे से मैश कर लिया है। और इसमें से हल्का हल्का ऑयल भी ऊपर आने लग गया है। तो हम इसमें ऐड करेंगे दाल जो हमने पहले ही पका के रख ली थी और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो अब हम अपनी सभी दालों को इसमें ऐड कर लेंगे और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये वाकई बहुत टेस्टी होती है। आप इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और आप इसमें मतलब उड़द की दाल बहुत तरीके से बनती है। आप इसमें उड़द की दाल में चने की दाल मिला सकते हैं, मटर की दाल मिला सकते हैं। तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा कैसी लगी मेरी recipe. तो ये रहे हमारी दाल का फाइनल लुक। हमारी दाल तैयार है। Like, share and subscribe my channel. Bye bye.